हेलो व्यूअर्स, हम तैयारी कर रहे हैं दसवीं गणित वार्षिक परीक्षा की और आज के वीडियो में हम वार्षिक परीक्षा में आने वाले सारे महत्वपूर्ण वैकल्पिक प्रश्न तैयार कर लेंगे। वैकल्पिक प्रश्नों की हंड्रेड परसेंट आपकी तैयारी अभी हो जाएगी। तो शुरू करते हैं। प्रश्न पहला है, सही विकल्प चुनिए। इसका पहला है छियानवे और चार सौ चार का एच सी एफ होगा, तो इन दोनों का एच सी एफ निकालकर हमें देखना पड़ेगा और इसका उत्तर होगा चार। इसके बाद अगला है बारह और पंद्रह का एच सी एफ होगा, तो बारह और पंद्रह का जब एच सी एफ निकालेंगे तो उसका उत्तर आएगा तीन। इसके बाद तीसरा है दो संख्याओं का गुणनफल बत्तीस है तथा उनका एलसीएम आठ है, तो उनका एच सी एफ होगा। तो यहाँ हमें एच सी एफ निकालना है, तो एलसीएम दे रखा है हमें और दो संख्याओं का गुणनफल दे रखा, तो इसका सूत्र होता है दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एलसीएम गुणा एचसीएफ। तो दो संख्याओं का गुणनफल बत्तीस है बराबर एलसीएम गुणा एचसीएफ, तो एलसीएम हमें दे रखा आठ, एचसीएफ निकालना है, तो यह जो आठ है बराबर के उस तरफ था तो यह बट्टे में चला जाएगा, बत्तीस में आठ का भाग लगा देंगे, आठ चौक बत्तीस हो जाते, तो यहाँ उत्तर आएगा चार। इसके बाद है चार और सात का महत्तम समापवर्तक होगा, तो चार और सात का महत्तम समापवर्तक होगा एक। इसके बाद अगला है किसी पूर्णांक m के लिए सम पूर्णांक निम्न स्वरूप का होगा, तो वह होगा दो एम। इसके बाद है संख्याओं पांच, पंद्रह, बीस के लिए एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात होगा, तो हमें इनका एलसीएम और एचसीएफ निकाल के फिर उसका अनुपात बताना है, तो ये अनुपात होगा बारह अनुपात एक। इसके बाद हम देखेंगे रिक्त स्थान, तो इसमें पहला प्रश्न है भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल धन शेषफल। यह सूत्र है भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल धन शेषफल। इसके बाद है संख्याओं आठ, नौ और पच्चीस के एचसीएफ का मान होगा, तो इनके एचसीएफ का मान होगा एक। इसके बाद हम देखेंगे सत्य असत्य वाले क्वेश्चन, तो यहाँ पे पहला है दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएं क्यू और आर विद्यमान है कि ए बराबर बी क्यू धन आर, जहां जो आर है वह जीरो से बड़ा और बराबर है और बी से छोटा है। तो यहाँ पर यह कथन सत्य है या असत्य, यह कथन सत्य है। इसके बाद अगला है एक प्राकृत संख्या का अभाज्य गुणनखंड उसके गुणनखंडों के क्रम को छोड़ते हुए अद्वितीय होता है, तो यह कथन भी सत्य है।
इसके बाद अगला प्रश्न है, यदि द्विघात बहुपद ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा गुणा बीटा का मान, ठीक है तो अल्फा गुणा बीटा का मान होता है सी बटा ए। तो इस तरह के प्रश्न हम कर चुके हैं यही सूत्र वाले। इसके बाद यदि बहु, यदि द्विघात बहुपद ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा धन बीटा का मान होगा, तो अल्फा धन बीटा का मान होगा ऋण बी बटा ए, ठीक है, ऋण बी बटा ए, यह यह उत्तर आएगा इसका। इसके बाद है रेखीय बहुपद ए एक्स धन बी का शून्यक होगा, तो जो रेखीय बहुपद है ए एक्स धन बी का शून्यक होगा ऋण बी बटा ए। इसके बाद है बहुपद एक्स की घात दो ऋण तीन के शून्यक होंगे, तो इसके शून्यक होंगे धन ऋण अंडर रूट तीन। इसके बाद है बहुपद एक्स की घात दो धन सात एक्स धन दस के शून्यक होंगे, तो इसके शून्यक होंगे ऋण दो ऋण पांच, ठीक है, ऋण दो और ऋण पांच। इसके बाद है बहुपद एक्स धन एक और एक्स की घात दो ऋण एक्स ऋण एक्स की घात चार धन एक के लिए घात होगी, तो इसके लिए जो घात होगी वह होगी पांच। इसके बाद अगला प्रश्न है, यदि द्विघात बहुपद के शून्यक ऋण तीन तथा चार हो तो द्विघात बहुपद होगा, तो यह द्विघात बहुपद होगा एक्स की घात दो ऋण एक्स ऋण बारह। इसके बाद अगला प्रश्न है, किसी बहुपद के कुल शून्यक उस बहुपद के आरेख के निम्नलिखित पर प्रतिच्छेद के कुल बिंदुओं की संख्या के बराबर होते हैं, तो यहाँ पे आएगा एक्स अक्ष पर, ठीक है, एक्स अक्ष पर। इसके बाद अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला है रेखीय बहुपद ए एक्स धन बी का शून्यक है, तो इसका शून्यक होता है ऋण बी बटा ए। इसके बाद है दो बहुपदों का गुणनफल एक बहुपद होता है, यहाँ पर रिक्त स्थान में आएगा बहुपद, दो बहुपदों का गुणनफल एक बहुपद होता है। इसके बाद तीसरा है बहुपद एक्स की घात दो धन चार एक्स धन आठ के शून्यकों का योग है, तो इनके शून्यकों का योग है ऋण चार। इसके बाद अगला है एक्स की घात दो धन चार एक्स धन आठ के शून्यकों का गुणनफल है, तो इनके शून्यकों का गुणनफल है आठ। अगला है यदि बहुपद के ऋण एक एक्स की घात दो धन के एक्स धन एक का एक शून्यक ऋण तीन हो तब के का मान, तो के का मान आएगा चार बट्टा तीन, इसको हल करके देखना पड़ेगा तो उत्तर आता है चार बट्टा तीन। इसके बाद अगला प्रश्न है सत्य असत्य, तो इसमें पहला है बीजीय व्यंजक एक्स की घात दो ऋण दो अंडर रूट एक्स धन सात बहुपद नहीं है, तो यह कथन सत्य है। इसके बाद है शून्य बहुपद की घात शून्य है, यह असत्य कथन है।
अगला है शून्य बहुपद की घात अपरिभाषित है तो यह सत्य कथन है। अगला है एन घात वाले बहुपद के अधिकतम एन शून्यक हो सकते हैं तो यह भी सत्य है। इसके बाद अगला प्रश्न है, एक शब्द या वाक्य में उत्तर, इसमें पहला रेखिक बहुपद की घात कितनी होती, तो रेखिक जो बहुपद होता है इसकी घात एक होती है। अगला है द्विघात बहुपद की घात कितनी होती है, तो द्विघात बहुपद की घात होती दो, और त्रिघात बहुपद की घात कितनी होती, तो इसकी घात होती तीन। रेखिक बहुपद की घात एक, द्विघात बहुपद की घात दो, त्रिघात बहुपद की घात तीन। इसके बाद है किसी बहुपद पी एक्स के लिए y बराबर पी एक्स का ग्राफ नीचे आकृति में दिया है, पी एक्स के शून्यकों की संख्या लिखे। तो यहाँ पी एक्स मतलब एक्स अक्ष पर हमें बताना है, तो ये एक्स अक्ष है और यहाँ पे ये वाला जो ग्राफ है इसके अनुसार इसके शून्यक होंगे एक और दो, क्योंकि दो जगह यह एक्स अक्ष को काट रहा है तो दो शून्यक होंगे, तो इसका उत्तर आएगा दो। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से दो चरों में रेखिक समीकरण है। तो यहाँ दो चरों में रेखिक समीकरण है पी एक्स धन छह वाई बराबर सात, क्योंकि यहाँ दो चर है एक्स और वाई, और रेखिक बहुपद पूछा है, रेखिक समीकरण पूछा तो रेखिक समीकरण वह होता है जिसकी घात एक ही होती है, तो यहाँ घात एक ही है दोनों की, इसलिए यह दो चरों में रेखिक समीकरण है। और बाकी जो उदाहरण दे रखे उसमें यहाँ पे घात दो है, इसमें यहाँ घात दो है और इसमें यहाँ घात दो है, तो ये उत्तर नहीं आएंगे, यह उत्तर सही है, तो यह उत्तर है। इसके बाद अगला जो है, यदि ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू, तो रेखिक समीकरण युग्म ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर जीरो तथा ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर जीरो का, तो इसका होगा एक अद्वितीय हल होगा, ठीक है, अद्वितीय हल होगा। इसके बाद है यदि ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू और यह बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू, तो रेखिक समीकरण युग्म में तो हल कैसा होगा इसका, कोई हल नहीं होगा, ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है इस तरह का प्रश्न, जैसे ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू के, तो अद्वितीय हल होगा, और यदि ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू के और यह बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू के, तो कोई हल नहीं होगा। इसी प्रकार अगला जो प्रश्न है, यदि ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू और यह भी बराबर है सी वन बटा सी टू, तो ऐसी स्थिति में अंततः अनेक हल होंगे। इसके बाद अगला है रेखिक समीकरण युग्म ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर ज़ीरो तथा ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर ज़ीरो का एक अद्वितीय हल होने के लिए शर्त है। तो अद्वितीय हल होने के लिए शर्त है कि ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू के। इसी प्रकार अगला है रेखिक समीकरण युग्म में कोई हल नहीं होने की शर्त है, ठीक है? कोई हल नहीं होने की शर्त है, हमें पता है इसकी शर्त है ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू यह बराबर नहीं सी वन बटा सी टू के। इसी प्रकार जो है रेखिक समीकरण युग्म में अनंत अनेक हल होने की शर्त क्या है तो हमने अभी पिछले प्रश्न में भी देखा था, इसकी शर्त है कि ए वन बटा ए टू बराबर हो बी वन बटा बी टू के और बराबर हो सी वन बटा सी टू के, तीनों ही बराबर होना चाहिए। इसके बाद अगला जो रिक्त स्थान है, समीकरण दो एक्स धन तीन वाई बराबर पांच में यदि एक्स बराबर एक तो y बराबर, यदि x बराबर एक तो y बराबर कितना होगा, तो यहाँ पे आएगा y बराबर एक होगा। इसके बाद वह समीकरण जिसको ए एक्स धन बी वाई धन सी बराबर ज़ीरो के रूप में रखा जा सकता है, जहाँ ए, बी और सी वास्तविक संख्याएँ हैं और ए और बी दोनों शून्य नहीं है। दो चरों एक्स और वाई में एक रेखिक समीकरण कहलाता है, ठीक है। इसके बाद अगला है समीकरण दो एक्स धन वाई बराबर के में यदि एक्स बराबर दो वाई बराबर एक तो के का मान, तो के का मान क्या होगा यहाँ पे, तो इसका उत्तर आएगा पांच, क्योंकि x बराबर दो हो जाएगा तो दो दूना चार धन y का मान एक है तो चार और एक पांच हो जाएगा तो के का मान पांच हो जाएगा। तो इस प्रकार से हल करके देखने वाले सवाल है यह। इसके बाद है दो चरों में एक रेखिक समीकरण के अनेक हल होते हैं, तो यह सत्य कथन है, और रेखिक समीकरण का प्रत्येक हल उसको निरूपित करने वाली रेखा पर स्थित एक बिंदु होता है, तो यह कथन भी सत्य है। इसके बाद अगला प्रश्न है, यदि द्विघात समीकरण ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी बराबर ज़ीरो के मूल समान हो तो समीकरण के विविक्त कर का मान होगा। तो ऐसी स्थिति में समीकरण के विविक्त कर का मान होगा ज़ीरो, यदि इनके मूल समान होंगे तो। इसके बाद ये समीकरण x की घात दो धन x ऋण एक बराबर ज़ीरो के मूलों की प्रकृति होगी, तो इनके मूलों की प्रकृति होगी वास्तविक और भिन्न। अगला है किसी द्विघात समीकरण में चर की अधिकतम घात होती है। किसी द्विघात समीकरण में, तो द्विघात समीकरण में चर की अधिकतम घात होगी दो।
अगला है द्विघात समीकरण ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी बराबर ज़ीरो का विविक्त कर होगा। तो इसका विविक्त कर होगा डी बराबर बी की घात दो ऋण चार ए सी, बी की घात दो ऋण चार ए सी। इसके बाद अगला है निम्नलिखित में से किस द्विघात समीकरण के मूल वास्तविक होंगे? तो किसके मूल वास्तविक होंगे? तो यह तो हल करके देखने वाला और इसका उत्तर आएगा एक्स की घात दो धन नौ एक्स धन चार बराबर ज़ीरो। अगला है द्विघात समीकरण दो एक्स की घात दो ऋण सात एक्स धन छह बराबर ज़ीरो के मूल होंगे। तो इसके मूल होंगे तीन बट्टा दो और दो। अगला प्रश्न है रिक्त स्थान। एक समीकरण पी एक्स बराबर ज़ीरो, जहाँ पी एक्स घात दो का बहुपद हो, समीकरण कहलाती तो वह द्विघात समीकरण कहलाएगी क्योंकि घात दो का बहुपद है इसलिए। अगला है किसी द्विघात समीकरण के अधिकतम दो मूल होते हैं। अगला है समीकरण x ऋण तीन एक्स धन चार बराबर ज़ीरो के मूल तीन और ऋण चार है। अगला यदि किसी द्विघात समीकरण के मूल वास्तविक और समान हो तो समीकरण के विविक्त कर का मान शून्य होगा। ठीक है, शून्य होगा। यदि किसी द्विघात समीकरण के मूल वास्तविक और समान हो तो समीकरण के विविक्त कर का मान शून्य होगा। तो सारे वैकल्पिक प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप एक या दो बार देख लोगे तो आपको ध्यान रहेंगे। अगला है द्विघात समीकरण ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी बराबर ज़ीरो के विविक्त कर का सूत्र है डी बराबर बी की घात दो ऋण चार ए सी। तो विविक्त कर का सूत्र है बी की घात दो ऋण चार ए सी। इसके बाद अगला है सत्य असत्य लिखिए। इसमें पहला है किसी एक द्विघात समीकरण के एक से अधिक मूल हो सकते हैं तो यह कथन सत्य है क्योंकि द्विघात समीकरण के दो मूल हो सकते हैं। अगला है समीकरण x x ऋण एक बराबर ज़ीरो के मूल ज़ीरो ऋण एक होंगे तो यह कथन असत्य है। अगला है समीकरण x की घात दो ऋण चार एक्स धन चार बराबर ज़ीरो के मूल समान होंगे तो यह कथन सत्य है। और ए एक्स धन बी बराबर ज़ीरो एक द्विघात समीकरण है तो यह असत्य है क्योंकि यह रेखिक समीकरण है। अगला प्रश्न देखेंगे हम, एक शब्द वाक्य में उत्तर दीजिए। इसमें पहला समीकरण ए एक्स की घात दो धन बी एक्स धन सी बराबर ज़ीरो में मान बी की घात दो ऋण चार ए सी क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है विविक्त कर। ठीक है, विविक्त कर। अगला है यदि किसी द्विघात समीकरण के मूल वास्तविक और समान हो तो समीकरण के विविक्त कर का मान कितना होगा? यदि उनके मूल वास्तविक और समान है तो विविक्त कर का मान कितना होगा? तो वह होगा शून्य।
अगला, यदि किसी द्विघात समीकरण के विविक्त कर का मान ऋणात्मक हो तो उस समीकरण के मूलों की प्रकृति कैसी होगी? यदि विविक्त कर का मान मान ऋणात्मक आ रहा है तो मूलों की प्रकृति कैसी होगी? मूल वास्तविक नहीं होंगे, ठीक है, मूल वास्तविक नहीं होंगे। अगला, यदि किसी द्विघात समीकरण के विविक्त कर का मान धनात्मक हो तो समीकरण के मूलों की प्रकृति कैसी होगी? तो मूल वास्तविक व भिन्न होंगे, ठीक है, मूल वास्तविक व भिन्न होंगे। तो इस प्रकार से हमने वैकल्पिक प्रश्नों की तैयारी करी। इसके पार्ट टू में अगले जो वैकल्पिक प्रश्न हैं जो बाकी बच्चों हुए उनकी तैयारी हम करेंगे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।